pubg game के असली मालिक कौन है और pubg game किस देश का गेम है और इसके owner kaun hai और किसने इसको डिज़ाइन किया है, आज की वीडियो में यहाँ पर आपको फुल इन्फॉर्मेशन के साथ यहाँ पर जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को फुल लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर अगर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में आपको हम बता दें pubg game के मालिक कौन है और pubg game किस देश का गेम है, इसके बारे में बताने जा रहे हैं। आज के समय ये गेम बहुत इतना पॉपुलर हो चुका है कि दुनिया भर में लगभग सभी गेमर इस गेम के बारे में जानते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये गेम सन 2017 में लॉन्च किया गया था, जो कि ये पीसी और एक्सबॉक्स बॉक्स प्लेटफार्म पर लॉन्च किया गया था। लेकिन इसकी इस गेम को बहुत ही लोगों ने इसको फेवरेट माना और बहुत ही लोकप्रियता दी, तो ये गेम मोबाइल में भी लॉन्च कर दिया गया था। तो इस गेम के असली owner kaun hai और इस गेम को किस देश से लॉन्च कराया गया था, तो इस गेम को किसने डिज़ाइन किया था, तो इसके डिज़ाइनर है ब्रेडन ग्रेन। ब्रेडन ग्रेन ने इस गेम को डिज़ाइन किया गया था, डिज़ाइनर किया था और इस गेम को बनवाने वाले थे होल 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 स्टूडियो की कंपनी थी और ये साउथ कोरिया की कंपनी थी। तो ये साउथ कोरिया देश की कंपनी थी जिसका नाम था ब्लू होल स्टूडियो। तो ये इस कंपनी ने ब्रेडन ग्रेन को ये एक मेल किया था, जिस मेल में उन्हें बताया गया था कि हम pubg game बनवाना चाह बनवाना चाह रहे हैं और बनाने जा रहे हैं, तो आप इस गेम को बना दीजिए। तो वो तो ब्रेडन ग्रेन ने उनका मेल को स्वीकार किया और साउथ कोरिया जाने का अपना मतलब इंतजाम किया और साउथ कोरिया चले गए। तो इन्होंने light speed and quantum Krafton blue hole PUBG corporation जैसी कंपनी की टीम के साथ मिलकर pubg game बनाया था। तो इस गेम तो इस तरह इस गेम को developer light speed and quantum Krafton PUBG corporation company है, जबकि इसके पब्लिशर जो मतलब प्ले स्टोर पर जो पब्लिशर किया गया था वो टेंसेंट गेम से और बीएनजी गेम से पब्लिश है। तो जब जैसे ही आप pubg game को ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर लिख के आता होगा टेंसेंट गेम्स। तो इस तरह से इस गेम को पब्लिश किया गया था प्ले स्टोर पर और इसको डिजाइनर करने वाले थे ब्रेंडन ग्रेन। और इसके असली मालिक जो प्रोड्यूसर की बात करें तो इसके प्रोड्यूसर और असली ऑनर इसके जो हैं इसके pubg game के तो चेंज चेंज हन किम, इसके जो असली मालिक हैं वो साउथ कोरिया के चैन हन किम हैं। और इसके साथ आपको इसको बनाने वाले मुख्य आदमी जो थे वो ब्रेडन ग्रेन थे, तो उसको भी मालिक मान सकते हैं। इस गेम गेम में जितना भी पैसा खर्च हुआ था वो सारा पैसा चेंग हंग किम ने लगाया था और इनके लिए फ़ायदे का सौदा भी हुआ, क्योंकि अब pubg game इन्हें करोड़ों रुपए कमा के दे रहा है। बता दें कि इसको बनाने वाली कंपनी साउथ कोरिया देश की है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना और कमेंट बॉक्स में जाकर जहाँ से मेरे वीडियो को देख रहे हैं उस जगह का नाम लिखना। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक जुड़े रहे हमारे यूट्यूब चैनल से।